हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, आज मैं आप लोगों को माता काली को बुलाने का मंत्र बताने वाला हूं। ये मंत्र बहुत ही प्रभावी है और माता काली इससे शीघ्र प्रसन्न होती हैं। मित्रों, ये तो सच है कि माँ काली को बुलाया जा सकता है। ऐसे बहुत से भक्त हुए हैं जो साक्षात माँ काली से बात किया करते थे। उनमें से ही कुछ वर्ष शताब्दी पूर्व रामकृष्ण परमहंस एक अद्वितीय माँ काली के परम भक्त थे। वह जब चाहते थे तब माँ काली को बुला देते थे, लेकिन यह भक्त की अटूट भक्ति एवं विश्वास पर निर्भर करता है कि वह माँ काली के दर्शन प्राप्त कर सकता है या नहीं। आज हम आपको माँ काली को बुलाने का मंत्र बता रहे हैं। यदि आप महाकाली के सच्चे भक्त हैं तो माँ काली को बुलाने का मंत्र जाप करके शीघ्र ही माता के दर्शन प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए बहुत कठोर नियम एवं तपस्या की आवश्यकता है। आइए जानते हैं माँ काली को बुलाने का मंत्र एवं माँ काली से कुछ विशेष रहस्य। मित्रों, हिंदू धर्म में माँ काली को तीन देवियों में से एक माना जाता है। माँ काली का रूप अत्यंत ही भयानक है, जिसे देखकर दुष्ट, अत्याचारी, पापी लोग भयभीत हो जाते हैं। माँ काली को अधर्म का मार्ग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जो लोग अधर्म के मार्ग पर चलते हैं, अत्याचार करते हैं, माँ काली उन्हें बहुत भयानक दंड देती है। ऐसे बहुत से साधक हैं जो माता काली को मंत्र से विवश करके अधर्मी काम करते हैं। वहीं दूसरी ओर महाकाली अपने भक्तों के लिए विशेष कृपा करने वाली होती है। जो भी भक्त माँ काली की शरण में चला जाता है, उसके लिए माँ काली अपना शांति रूप धारण कर लेती हैं। माँ काली को प्रसन्न करने के लिए माँ काली की मंत्र साधना करना जरूरी नहीं है, लेकिन माता काली का शीघ्र दर्शन पाने के लिए मंत्र साधना बहुत जरूरी है और इसे ही माँ काली का आवाहन मंत्र भी कहते हैं। माँ काली की मंत्र साधना विभिन्न प्रकार से होती है। कुछ लोग माँ काली की तांत्रिक उपासना करते हैं तो कुछ लोग माँ काली की सामान्य भक्ति भाव से पूजा अर्चना करते हैं। माँ काली को बुलाने का मंत्र बहुत ही चमत्कारी और रहस्यमयी होता है। माँ काली को बुलाने से पहले, अर्थात माँ काली का आवाहन करने से पहले, भक्तों को पूर्ण निष्ठा और भक्तिभाव से माँ काली की पूजा अर्चना करनी चाहिए। जो भी भक्त सच्चे मन से, सच्ची निष्ठा एवं भक्ति से माँ काली की पूजा करता है, वह निश्चित ही एक न एक दिन माँ काली के दर्शन पा लेता है। शास्त्रों में दिए गए माता काली के कुछ मंत्रों को बताने जा रहे हैं। आप इस मंत्र का जाप करके माता का दर्शन शीघ्र पा सकते हैं। क्री हूँ हूँ हरि हूँ हूँ क्री स्वाहा, क्री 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 हूँ हूँ हरि हरि स्वाहा, न क्री क्री कालिकाय स्वाहा, न आक्रों क्रों फट स्वाहा कालिका हूँ, क्री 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 हरि हरि हूँ हूँ क्री क्री हरि हरि हूँ हूँ स्वाहा। माँ काली का यह पांच मंत्र बहुत ही शक्तिशाली माने जाते हैं। माता काली इस मंत्र से ज्यादा प्रसन्न होती हैं। मंत्र उच्चारण से निकलने वाली ध्वनि तरंगे माता को अपनी ओर आकर्षित करती हैं।
मंत्र जाप करने के पूर्व Maa Kali का ध्यान करने के लिए सर्वप्रथम किसी शांत स्थान की तलाश करें। ऐसा स्थान जहां किसी भी प्रकार का ध्वनि प्रदूषण न हो और न ही कोई व्यक्ति ध्यान साधना में हस्तक्षेप करे। अगर ऐसा स्थान मिल जाए तो उस स्थान पर चौकी रखें और चौकी को गंगा जल या सामान्य जल से धोकर उस पर लाल वस्त्र बिछाएं। तत्पश्चात माता की प्रतिमा को स्थापित करें। माता की प्रतिमा को रखने के बाद देवी के समक्ष एक दीपक जलाएं। उसके बाद अपने कुलदेवता, इष्ट देव और गणेश जी का मन में सुमिरन करें और इस कार्य में सफलता की गुहार करें। अब इस मंत्र का जाप बिना भोजन और पानी पिए 108 माला 42 दिन तक करें। जब तक आप मंत्र जाप करते हैं, Maa Kali को जवाब फूल अर्पित करते रहें। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आपके मुख से निकलने वाले मंत्र ध्वनि तरंगों में भक्तिभाव और बिलखता का भाव होना चाहिए। इससे Maa Kali शीघ्र दर्शन देंगी। आप अपने मन में माता के उग्र छवि का ध्यान न लगाएं, आप माता के सौम्य रूप का ही कल्पना करें, क्योंकि माता के उग्र रूप का दर्शन आपको भयभीत कर सकता है। आप इसे सहन नहीं कर पाएंगे। भक्त माता को जिस छवि रूप में आवाहन करता है, माता अपने भक्त को उसी रूप में दर्शन देती हैं। इसलिए इसका विशेष ध्यान रखें, आप माता के सौम्य रूप का ही कल्पना करें।